हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes by Rajput Sunny के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो थोड़ा हेल्थ इशू के कारण वीडियोस नहीं आ रही थी और हम छोटे-छोटे टॉपिक के रूप में देखेंगे। तो आज हम देखते हैं इमाइल दुर्खीम के बारे में और उनके प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो आइए देखते हैं। इमाइल दुर्खीम, जिनका जन्म अठारह सौ अट्ठावन में हुआ था और उन्नीस सौ चौहत्तर में उनकी मृत्यु हुई थी और वे प्रकारवादी परिप्रेक्ष्य के माने जाते हैं, अर्थात प्रकारवाद को प्रतिष्ठित करने का श्रेय दुर्खीम को ही दिया जाता है। तो इमाइल दुर्खीम ने अगस्त काम्टे प्रकारवादी सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य में कई आयाम जोड़े, अर्थात उनके विकास में सहयोग किया और उनकी प्रथम पुस्तक अर्थात thesis the division of labour in society में उन्होंने प्रकारवादी विश्लेषण का एक नया उपागम सॉरी उपागम पैदा किया है। तो दुर्खीम दुर्खीम की पहली पुस्तक डिवीज़न ऑफ लेबर उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में, जो कि थीसिस के रूप में लिखी थी, तो ये थी जिसमें उन्होंने प्रकारवादी परिप्रेक्ष्य के सिद्धांत को आगे बढ़ाया है। सामाजिक तथ्यों की अवधारणा एवं आत्महत्या के सिद्धांत ने समाजशास्त्रीय अनुसंधान एवं विश्लेषण के विधियों में दो अत्यंत ही व्यवहारिक एवं प्रासंगिक एक उपयोगी संदर्भ प्रदान किए हैं। दुर्खीम की मान्यता थी कि समाज के व्यापक एवं बृहत परिप्रेक्ष्य में, जिनमें सामाजिक संगठन एवं सामाजिक व्यवस्था, सामाजिक प्रक्रियाएं इत्यादि सम्मिलित होती हैं, में व्यक्ति की तुलना में समूह सदैव प्राथमिक महत्वपूर्ण है। समूह से यहाँ दुर्खीम का मानना था कि व्यक्ति की तुलना में समाज को सर्वाधिक प्राथमिकता देना चाहिए। तो दुर्खीम ने अपने प्रमुख सिद्धांतों में समाज को केंद्र के रूप में रखकर ही अध्ययन किया है। दुर्खीम इस बात पर दे, बल देते हैं कि एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र को अवलोकनों के द्वारा सामाजिक विश्लेषण के संदर्भ में इसके प्रकार्यात्मक एवं कार्यकारण उपागम का प्रयोग करना चाहिए। तो दुर्खीम कहते हैं कि समाजशास्त्र को अवलोकित अर्थात फील्ड वर्क करके उसके प्रकार्यवादी, उसकी आवश्यकताओं या उसके प्रकार फंक्शन के रूप में होने वाले उपागमों के रूप में कार्य कारण के संबंधों का पता लगाकर अध्ययन करना चाहिए। दुर्खीम के अनुसार समाज एक यथार्थपरक वास्तविकता है। दुर्खीम समाज को एक वास्तविकता मानते हैं। दुर्खीम समाज को ही व्यक्ति का निर्धारक, व्यक्ति की क्रियाओं का निर्धारक मानते हैं।
तो उनकी प्रथम अवधारणा सामाजिक तथ्य का सिद्धांत जो इस प्रकार था, समाज, the theory of social facts. तो दुर्खीम सभी समाज में व्याप्त सभी वस्तुओं को सामाजिक तथ्य के रूप में देखते हैं। तो सामाजिक तथ्य को परिभाषित करते हुए दुर्खीम ने कहा है, सामाजिक तथ्य विशिष्ट विशेषताओं वाली तथ्यों की एक श्रेणी का प्रतिनिधित्व करता है जिसमें कार्य करने, सोचने एवं अनुभव करने के तरीके सम्मिलित होते हैं, जो व्यक्ति के लिए बाह्य प्रकृति के होते हैं तथा साथ ही उनसे नियंत्रण करते हैं, हेतु बाध्यतामूलक शक्तियों से संपन्न होते हैं। तो यहाँ बाह्य प्रकृति से सम्मिलित करता अर्थात उन्होंने कहा समाज जो कि व्यक्ति से बाह्य है वह व्यक्ति पर नियंत्रण करता है, व्यक्ति को व्यवहारों को संचालित करता है और समाज में व्याप्त सभी तथ्यों को उन्होंने सामाजिक तथ्य के रूप में, वस्तुओं को सामाजिक तथ्य के रूप में व्याख्या किया है। दुर्खीम ने कहा है कि सामाजिक तथ्यों की श्रेणी में समाज एवं सामाजिक घटनाओं के संबंध उन्हीं तथ्यों को रखा जा सकता है जिनमें ये विशेषताएं पाई जाती हैं जो वस्तुओं में के रूप में देखा जा सके या वे बाह्य हों या वे व्यक्तियों पर बाध्यतामूलक प्रभाव डाल, डाल सकने में सक्षम हो। तो दुर्खीम कहते हैं उन्हीं वस्तुओं को सामाजिक श्रेणी या घटनाओं को सामाजिक श्रेणी में रखा जाए जिसमें या तो बाह्यता के गुण पाए जाते हैं या तो बाध्यता के। अर्थात उन्होंने सामाजिक तथ्य की दो विशेषताओं की बात की है, बाह्यता एवं बाध्यता, जो व्यक्ति से बाहर का हो और व्यक्ति को व्यवहार में बाध्य करे, व्यक्ति को अपने अनुरूप व्यवहार करने के लिए बाध्य करे, जैसे कि वो समाज की बात करते हैं यहाँ पे। दुर्खीम लिखते हैं कि समाज <clears throat> मनोवैज्ञानिक तथ्य व्यक्तिगत चेतना में उभरते तत्पश्चात वे स्वयं को बाध्यकारी बनाने के लिए उत्कृत होते हैं। तो दुर्खीम कहते हैं मनोवैज्ञानिक तथ्य सर्वप्रथम व्यक्तिगत चेतना के रूप में उभरते हैं, लेकिन बाद में वे आगे चल कर बाह्यकारी बनने की उद्धृत होने लगते हैं तथा सामाजिक तथ्य प्राथमिक रूप से व्यक्ति के लिए बाह्यकारी होते हैं। तो उन्होंने सामाजिक तथ्यों को व्यक्ति के लिए बाह्यकारी माना है, न कि व्यक्तिगत मानते हैं। मनोविज्ञान जहाँ दुर्खीम कहते हैं मनोविज्ञान मानता है कि तथ्य व्यक्ति की आंतरिक चेतना से संबंधित होता है, लेकिन दुर्खीम ने कहा वे स्वयं दुर्खीम ने कहा कि समाज में जो प्राथमिक तथ्य पाए जाते हैं अर्थात व्यक्ति की चेतना का निर्धारण भी बाह्य तथ्यों द्वारा ही होता है। अगला, सामाजिक तथ्यों में बाह्यता होती है, व्यक्ति तथा समूह की चेतना में भिन्नता होती है, अर्थात व्यक्ति अपने समूह के अनुसार व्यवहार करता है, समूह की स्थिति परिस्थिति के परिणाम स्वरूप ही व्यक्ति को व्यवहार करना या अपनी प्रवृत्तियों का निर्माण एवं व्यवहार करना होता है। यह बाध्यता के विशेषता के अंतर्गत शामिल किया जाएगा। तो सामाजिक घटनाओं का घटनाओं एवं परिघटनाओं से जुड़ी सामाजिक सांख्यिकी में एक रूपता हो सकती है।
और एक वास्तविक रूप में समाज व्यक्तियों के मस्तिष्कों की अंतःक्रियाओं का परिणाम स्वरूप निर्मित होता है। दुर्खीम का ने कहा है कि एक वास्तविक रूप से समाज के द्वारा व्यक्तियों के मस्तिष्क की अंतःक्रियाओं के परिणाम ही निर्मित होता है। अगला है, सामाजिक तथ्य बाध्यतामूलक होते हैं। इसमें शिष्टाचार, मूल्य, आदर्श, व्यवहार, दंड विधान आदि अर्थों में समझा जा सकता है। दुर्खीम व्याख्या करते हैं कि सामाजिक तथ्य बाध्यतामूलक होते हैं, जैसे कि हम शिष्टाचार, कि हमें अपने बुजुर्गों के प्रति शिष्टाचार रखना चाहिए, अपने मूल्यों का पालन अर्थात आदर्श मूल्यों का पालन करना चाहिए, परंपराओं का पालन हम बाध्य होकर, अपनी इच्छा न होने के कारण भी बाध्य होकर हम उनका पालन करते हैं। उसके लिए कई दंड और विधान बने हैं, अगर आप पालन नहीं करते हैं तो आप समाज आपको दंडित करता है। आलोचनात्मक मूल्यांकन, तो सामाजिक तथ्य की अवधारणा का आलोचना के किस किस प्रकार किया गया, आइए देखते हैं। सामाजिक तथ्य सामाजिक तथ्य का सिद्धांत समाज के संदर्भ में समाज की आधारभूत इकाई व्यक्ति की अनदेखी, अर्थात इसमें व्यक्ति की अनदेखी करते हैं दुर्खीम सामाजिक तथ्यों के रूप में, और समाज को ही प्राथमिकता देते हैं और व्यक्ति की अनदेखी करते हैं। लेकिन समाज का निर्माण व्यक्तियों के माध्यम से होता है, इसलिए इसमें इस तथ्य को लेकर उनकी आलोचना की गई है। अगला दूसरा है, सामाजिक तथ्यों की एक पूर्व आवश्यकता होती है, उनकी एक अनिवार्य विशेषता की पहचान दुर्खीम ने चीज़ों के रूप में की है। वस्तु यह एक अस्पष्ट निर्धारण होती है, क्योंकि चीज़ों से तात्पर्य भिन्न भिन्न व्यक्तियों के लिए भिन्न भिन्न परिस्थितियों एवं प्रयोग अलग अलग हो सकता है। तो दुर्खीम की आलोचना इस तथ्य पे होती है कि उन्होंने सामाजिक तथ्य की तुलना वस्तु से की है, लेकिन व्यक्ति जो कि व्यक्ति होते हैं वे अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग परिवेशों में अलग अलग व्यवहार करते हैं। तो यहाँ पे इस तथ्य को लेकर भी उनकी आलोचना की गई है। अगला अवधारणा है उनकी श्रम विभाजन का सिद्धांत, theory of division labour. Durkheim का श्रम विभाजन का सिद्धांत शीर्षक नामक पुस्तक अठारह सौ तिरानवे में आई। यह प्रथम पुस्तक की विषय वस्तु श्रम विभाजन का सिद्धांत ही था। तो पहली पुस्तक में दुर्खीम ने अपने समाज में पाए जाने वाली, दुर्खीम एक फ्रांसीसी विचारक थे, इसलिए उन्होंने फ्रांस में उस समय की परिघटनाओं परिदृश्यों के अनुसार ही श्रम विभाजन की व्याख्या की है। उन्होंने पुस्तक the division of labour in society नामक पुस्तक लिखी, जिसमें उनका शीर्षक था श्रम विभाजन। प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण से यह सिद्धांत समाज द्वारा सामाजिक सुदृढ़ता के लक्ष्य की प्राप्ति के क्रम में व्यक्ति तथा समूह या समाज के मध्य प्रकार्यवाद अंतर संबंधों की व्याख्या करता है। आधुनिक समाजों के परिप्रेक्ष्य में श्रम विभाजन का सिद्धांत श्रम विभाजन के सामाजिक परिणामों, विशेषकर प्रकार्यात्मक परिणामों को चिन्हित, निरूपित एवं विश्लेषित करने का प्रयास किया है। तो दुर्खीम ने श्रम विभाजन को समाज में किस प्रकार प्रकार्यात्मक रूप से कार्य करना, अर्थात समाज के चलाने के लिए श्रम विभाजन किस प्रकार से अनिवार्य है, इसको तथ्य में रखते हुए उन्होंने इसकी व्याख्या की है।
श्रम विभाजन की अवधारणा का सर्वप्रथम 1706 में अर्थशास्त्री एडम स्मिथ ने किया था। कार्ल मार्क्स ने भी अपने विमर्शों एवं लेखनी में श्रम विभाजन के सामाजिक व्यवस्था की गति, दिशा, संरचना एवं स्वरूप निर्धारित करने वाले तत्वों के महत्वपूर्ण माना है, परंतु इसका विश्लेषण उन्होंने संघर्ष के उपागम में किया है। कार्ल मार्क्स ने श्रम विभाजन के सिद्धांत की व्याख्या उन्होंने अपने संघर्ष, वर्ग संघर्ष के उपागम में किया है। दुर्खीम ने इसका मौलिक उद्देश्य समाज में सुदृढ़ता को स्थापित करने के, समाज के सशक्त करना और उसे निरंतर बनाए रखना माना है। दुर्खीम कहते हैं कि श्रम विभाजन समाज के उद्देश्यों की सुदृढ़ता से पूर्ति करता है और समाज की स्थिरता को बनाए में निरंतर योगदान करता रहता है। समाज में श्रम की तकनीक और योग निर्धारित विभाजन भी आदर्श रूप से प्रकार्यात्मक रूप से ही अस्तित्व में बने तथा सक्रिय होते हैं। दुर्खीम कहते हैं समाज में श्रम की तकनीक और योग आधारित विभाजन ही आदर्श रूप है जो कि समाज के प्रकार्यात्मक अस्तित्व को बनाए रखती है। समाज का सामाजिक विभाजन संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था के संदर्भ में होता है। दुर्खीम कहते हैं समाज का विभाजन सामाजिक संपूर्ण व्यवस्था के संदर्भ में किया जाना चाहिए। उन्होंने समाज को दो भागों में विभाजित किया है, यांत्रिक सुदृढ़ता या आंतरिक समाज समाज या सावयवी समाज। यांत्रिक समाज दुर्खीम ने परिभाषित करते हुए लिखा है, यहाँ पर मूल्य, व्यवहार, सशक्त सामाजिक संगठन तथा परंपराओं एवं नातेदारी की समरूपता पर आधारित होता है। यह पद छोटे एवं निरक्षर समाजों के बारे में है, जिनमें एक साधारण श्रम विभाजन कार्यों का अत्यंत सीमित विशेषीकरण, कुछ एक ही सामाजिक भूमिकाएँ तथा व्यक्तिवाद के प्रति अत्यंत ही कम सहिष्णुता पाई जाती है। तो दुर्खीम ने यांत्रिक सुदृढ़ता को परिभाषित करते हुए कहा कि यहाँ पर मूल्य, व्यवहार, सतत सामाजिक संगठन, परंपराओं, नातेदारी आदि की समरूपता पाई जाती है, अर्थात समानता पाई जाती है। यहाँ पर श्रम विभाजन, यांत्रिक समाज में श्रम विभाजन की बहुत ही निम्न देखा जाता है। उन्होंने कहा कि कुछ स्तर पे ही श्रम विभाजन पाया जाता है और यह समाज बहुत ही छोटा होता है, यहाँ की जनसंख्या घनत्व आदि कम होती है। तो आदिम समाज के बारे में यह व्याख्या दुर्खीम करते हैं। दुर्खीम ने आदिम समाज को यांत्रिक समाज के श्रेणी में रखते हैं या ग्रामीण समाज को भी इस श्रेणी में उन्होंने रखा है। अगला है सावयवी सुदृढ़ता, ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक सॉलिडेटरी। तो दुर्खीम के अनुसार सावयवी सुदृढ़ता या आधुनिक प्रवृत्ति के समाजों में पाई जाती है, जिसमें सामाजिक सामाजिक सुदृढ़ता तथा जटिल श्रम विभाजन जैसे प्रायः समाजों के सभी समूह एवं व्यक्तियों का सहयोग आवश्यक होता है। <coughs> सॉरी, एक व्यवस्था है जिसमें उन्होंने कहा व्यक्तियों का सहयोग आवश्यक होता है। यह एक व्यवस्था है जिसमें अत्यंत ही विशेषीकृत भूमिकाओं की एक बड़ी संख्या परस्पर आत्मनिर्भर होती है। इस प्रकार की सुदृढ़ता को सावयवी सुदृढ़ता इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक जैविक सावयव की संरचनात्मक एवं प्रकार्यात्मक सुदृढ़ता के संदृश्य होती है, जिसमें अत्यंत विशेषीकृत अंग या समाज सावयव के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए परस्पर समन्वयकारी रूप से ढंग से कार्य करते हैं। तो सावयवी सुदृढ़ता जैसे समाजों को, नगर के समाजों की व्याख्या करते हुए कहा है दुर्खीम ने, यहाँ की में श्रम विभाजन की अधिकता देखी जाती है। प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने हिसाब से कार्यों को करके समाज के लिए प्रकार्यात्मक या स्थिरता बनाए रखते हैं। उन्होंने कहा कि श्रम विभाजन जो कि नगरों में पाया, अत्यधिक पाया जाता है, इसमें प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे पर निर्भर होकर श्रम विभाजन की भूमिकाओं का निर्वहन करते हैं, एक दूसरे के लिए प्रकार्यात्मक होते हैं। तो उन्होंने नगरीय समाज की विशेषता को मुख्यतः श्रम विभाजन के रूप में परिभाषित किया है। तो अंतर देख लेते हैं कि यांत्रिक सुदृढ़ता और सावयवी सुदृढ़ता में क्या अंतर देखा जा सकता है। तो यांत्रिक सुदृढ़ता अपेक्षाकृत कम जनसंख्या, कम निर्भर, आत्मनिर्भर, समरूपता पर आधारित एवं सरल कृषिकीय अर्थव्यवस्था के रूप में देखा जाता है, जबकि सावयवी सुदृढ़ता में अपेक्षाकृत अधिक जनसंख्या, अधिक आत्मनिर्भर अर्थात एक दूसरे पर निर्भर, श्रम विभाजन पर आधारित जटिल एवं विस्तृत अर्थव्यवस्था देखी जाती है। दूसरा है दंड आधारित न्याय व्यवस्था, परिपक्वता पर आधारित नियम एवं कानून। तो यांत्रिक सुदृढ़ता में दमनकारी दमनकारी अर्थात यांत्रिक सुदृढ़ता वाले समाजों में ऐसे दंड व्यवस्था पाई जाती है, अर्थात यांत्रिक सुदृढ़ता वाले समाज में किए गए अपराध को समाज के प्रति अपराध माना जाता है और वहाँ पे दंड की विधि कठोर पाई जाती है, जबकि यांत सावयवी सादृश्यता वाले समाज में सुधारिकता न्याय या प्रतिकारी कानून पाया जाता है, जिसमें सहयोग आधारित नागरिक वाणिज्य प्रक्रियात्मक प्रशासनिक और संवैधानिक कानून पाए जाते हैं। इसमें व्यक्ति द्वारा अपराध किए जाने पर व्यक्ति के के ही रूप में देखा जाता है और यहाँ पर सुधारात्मक कानून व्यवस्था पाई जाती है। अगला है उच्च धार्मिक रूढ़ितावादी होती है यांत्रिक सुदृढ़ता वाले समाजों में, जबकि अपेक्षाकृत धर्मनिरपेक्ष प्रगतिशील रखता है सावयवी सुदृढ़ता वाला समाज। तो अगला, अगली अवधारणा है हमारा आत्महत्या का सिद्धांत। दुर्खीम का आत्महत्या का सिद्धांत बहुत प्रसिद्ध सिद्धांत था जो कि समाज में आने के बाद क्रांति ला दिया था। दुर्खीम ने प्रत्यक्षवादी उपागम का अनुसरण करते हुए आत्महत्या का सिद्धांत प्रतिपादित किया, जिससे उन्हें बहुत ही ख्याति मिली।
तो आत्महत्या का सिद्धांत उन्होंने अपनी पुस्तक द सुसाइड में ए स्टडी इन सोशियोलॉजी अठारह सौ सत्तानवे में लिखी गई पुस्तक में परिभाषित किया है। तो उन्होंने अध्ययन करके औद्योगिक समाजों में नियमहीनता एवं आदर्शहीनता एनोमी की उभरती नवीन परिस्थितियों में इनके कारण निरंतर सामने आ रही आत्महत्याओं की घटनाओं को दुर्खीम ने गंभीरतापूर्वक प्रभावित किया है। अर्थात उन्होंने समाज में होने वाले अत्यधिक घटनाओं का अध्ययन करके आत्महत्या की व्याख्या की है। उन्होंने इस दिशा में कार्य करने के पश्चात उपलब्धियों तथा निष्कर्षों को अठारह सौ सत्तानवे में अपनी पुस्तक द सुसाइड नामक पुस्तक में प्रकाशित किया है। उन्होंने बताया कि आत्महत्या एक सामाजिक व्याधि के रूप में देखा जा सकता है। दुर्खीम ने आत्महत्या को समाज में आदर्श हीनता की स्थितियों का व्यक्ति विशेष पर परिस्थिति विशेष में पड़ने वाले दबाव मूलक प्रभावों के चरम परिस्थिति के रूप में चिन्हित किया है। तो दुर्खीम ने आत्महत्या का प्रमुख कारण समाज को मानते हैं। उन्होंने कहा समाज के आदर्शहीनता की स्थितियों में व्यक्ति पे वह परिस्थितियों अर्थात समाज के द्वारा जो दबाव पड़ता है उस स्थिति को दबाव न झेलने के कारण व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है। तो इसलिए दुर्खीम ने उसे सामाजिक कारण मानते हैं आत्महत्या का। अगला परिभाषा के रूप परिभाषित करते हुए उन्होंने कहा व्यक्ति द्वारा स्वयं के किसी सकारात्मक या नकारात्मक मृत्यु के वर्ण करने के परिणाम के स्वरूप हुई उसकी मृत्यु आत्महत्या होती है। उन्होंने परिभाषित करते हुए बताया कि व्यक्ति अपनी जानकारी में किसी सकारात्मक या नकारात्मक मृत्यु का वर्ण करने पर अपनी इच्छा से वर्ण करने के स्वरूप उसकी मृत्यु ही आत्महत्या कहलाती है। आत्महत्या वस्तुतः व्यक्ति द्वारा उससे संबंध व्यवस्था विशेष परिवेश तथा स्थितियों में तालमेल नहीं बैठा पाने के कारण करता है। के कारण उत्पन्न मनोदशा के एक चरम एवं नकारात्मक परिणति होती है, जिससे उत्प्रेरक तत्वों में उद्देश्य अलग अलग संदर्भ में अलग अलग हो सकते हैं। तो दुर्खीम कहते हैं कि व्यक्ति अपनी मनोदशा की ऐसी स्थिति में जहाँ वह अपने ऊपर पड़ने वाले दबाव को नहीं झेल पाता तो और नकारात्मक रूप से उस मतलब अलग अलग कारणों के कारण अलग अलग उद्देश्यों की पूर्ति के लिए वह आत्महत्या कर लेता है। आत्महत्या का समाजशास्त्रीय विश्लेषण मनोवैज्ञानिक, जीव वैज्ञानिक, अनुवांशिक आदि विश्लेषणों से कहीं सटीक एवं व्यापक है। दुर्खीम की आत्महत्या का विश्लेषण मनोविज्ञान और जीव विज्ञान और अनुवांशिक, जहाँ मनोविज्ञान आत्महत्या को मानसिक कारणों के कारण बताता है और जीव विज्ञान एवं अनुवांशिक विज्ञान यह जन्मजात के रूप में देखते हैं आत्महत्या को, कहते हैं जन्मा जेनेटिक अर्थात डीएनए प्रॉब्लम होती है जिसके कारण व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है। तो ऐसे विश्लेषणों की के आधार से समाजशास्त्रीय आत्महत्या विश्लेषण अत्यधिक सटीक एवं व्यापक रूप में देखा गया। दुर्खीम के अनुसार आत्महत्या एक सामाजिक तथ्य है तथा विश्व के सभी समाजों में न्यूनाधिक रूप में आत्महत्या की घटनाएँ घटती रहती हैं। दुर्खीम मानते हैं समाज में आत्महत्या एक सामाजिक तथ्य है, लेकिन सामान्य है, यह सभी समाजों में पाई जाती है। कहीं सभी समाजों में कुछ कहीं ना कहीं आत्महत्या की घटनाएँ घटती रहती हैं। समाज में आत्महत्या वस्तुतः सामाजिक सुदृढ़ता के क्षय से सूचक होती है। दुर्खीम ने आत्महत्या के तीन प्रकारों की व्याख्या की है। दुर्खीम ने सर्वप्रथम आत्महत्या की तीन प्रकारों की व्याख्या की है, इसलिए यहाँ पर तीन ही प्रकार दिया है। इसके अलावा आगे चलकर उन्होंने भाग्यवादी आत्महत्या की बात कही है। तो ऐसे पे दुर्खीम के चार प्रकार के आत्महत्याओं की बात होती है। तो पहला है अहम आबादी आत्महत्या या ईगोस्टिक सुसाइड। अहमवादी आत्महत्या सामाजिक रूप से सामाजिक व्यवस्था में सामूहिक एकीकरण की क्षीणता का परिणाम होता है। इसमें आत्महत्या करने वाले व्यक्ति अकेलेपन की भावना का शिकार हो अपने समूह या समाज से बिलगित, ठगा हुआ या अवहेलित महसूस करता है, जो उसमें आत्महत्या के लिए प्रेरित करती है। सामाजिक एकीकरण का अभाव अहमवादी आत्महत्या का सबसे प्रभावी कारण होता है। तो अहमवादी आत्महत्या व्यक्ति समाज से अलग हो जाने के हो जाने को महसूस करने पर करता है, अर्थात समाज में व्यक्ति उसके बाद व्यवहार बिलगित कर देते हैं, समाज का उसके लिए कोई महत्व नहीं रह जाता है, तो आत्महत्या कर लेता है। <coughs> सॉरी। दूसरा है परार्थवादी आत्महत्या। स्वयं से संबंधित किसी व्यक्ति, समूह, समाज या संस्कृति अथवा राष्ट्र के कल्याण उद्देश्यों के से किसी व्यक्ति द्वारा की गई आत्महत्या परार्थवादी आत्महत्या की श्रेणी में आता है। जैसे युद्ध के विषम परिस्थितियों में सैनिक द्वारा दिया गया बलिदान, सती प्रथा आदि इसी श्रेणी में रखा जाता है, जो कि समाज के भलाई के लिए आत्महत्या होती रही है। अगला है आदर्श विहीन आत्महत्या। प्रायः अचानक आए सामाजिक परिवर्तनों के कारण समाज में निर्मित हुई आदर्शहीनता की स्थितियों, जिनके कारण व्यक्ति परिवर्तित एवं नवीन परिस्थितियों से सामंजस्य स्थापित नहीं कर पाता, तो आत्महत्या कर लेने के के लिए प्रेरित हो जाता है। व्यक्ति द्वारा की गई ऐसी आत्महत्याओं को आदर्श विहीन आत्महत्या की श्रेणी में रखता है। आर्थिक मंदी, औद्योगिक संकट, परिवारों के विभाजन आदि की परिस्थितियों में ऐसी आत्महत्याओं का कारण बनती हैं। तो भाग्यवादी आत्महत्या जब व्यक्ति अपने भाग्य अर्थात अपने लक्ष्य और उद्देश्यों की प्राप्ति न होने के कारण आत्महत्या कर लेता है, तो उसे भाग्यवादी आत्महत्या की श्रेणी में रखा जाता है। तो आलोचना के रूप में देखते हैं तो दुर्खीम ने मनोवैज्ञानिक कारकों की अनदेखी की है, आर्थिक कारकों की भी अनदेखी की है, क्योंकि आत्महत्या के कई कारण हो सकते हैं, तो इसलिए दुर्खीम ने सामाजिक कारकों की व्याख्या कर की थी और उन्होंने मनोवैज्ञानिक और आर्थिक कार्यों की अनदेखी की। दुर्खीम छोटे प्रतिदर्श अर्थात छोटे सैंपल आंकड़ों के आधार पर आत्महत्या की अपने इस व्याख्या को किया है, जो कि समाज के सभी तबकों या सभी जगह सार्वभौमिक रूप से लागू नहीं किया जा सकता है।
तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम दुर्खीम के धर्म का सिद्धांत की व्याख्या देखेंगे। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।